तीन दामाद की सास पाट टू विवेक का हाल तो वैसा का वैसा ही है गर में नास्तु बगार नाषता बनता है और नाखाना नाक्री पर जानी की बात करूँ तो खानी को दोड़ते हैं मुझे हाँ मम्मी मैंने भी सुमित को कितनी बार कहा कि अगर नौकरी नहीं करनी तो कोई छूटी से दुकान ही खोलो घर का खर्चा कैसे चलीगा दिखो दुपर के बारा बजने आए और जिनाब अभी तक सूर है हाँ मम्मी ईशा और सुआना ठीक कहती है अब इनाश का भी यही हाल है जब मैंने अपनी प्रेग्नेंस की बारे में कहा तो मुझसे कहनी लगा अरे दूसरी लड़किया तो नौनो मैने तक नौकरी करती है बास डिलिवरे के टाइम शुटी लेती है मुही नहीं तुम भी नौकरी करो अब मुझे कहा नौकरी मिलेगी ममी बताओ अब मैं क्या करू ए बगवान क्या सोचकर घर जमाई दामाद लाई थी मैं कि मेरी बेटा ऐसी गलती भी मत करना अगर तुमने ऐसा किया तो इन तीनों की आदत और खराब हो जाएगी अरे आज नहीं तो कल कभी तो तुम प्रेग्नेंट होगी तब वापस यही प्रॉब्लम आएगी तब क्या करोगी तुम तीनों आपकी बात तो बिल्कुल सही है इन को बुलाओ फिर मैं बात करते हूँ थोड़ी दिर बात कावेरी जी अपने तीनों दामादों को सामने बुलाकर अपनी बात कहना शुरू करती है अविनाश सुमेट और विवेग देखो बेटा मैं ना तुम तीनों से बड़ा प्यार करती हूँ इसलिए तो तुम्हें घर और सुमेट ठीक कर रहा है आपकी बेटी से शौधी करके मेरी तो जिन्दगी ही अच्छी होगी है जानती हूँ मैं और ये भी जानती हूँ कि तुम तीनों आपने अपने बीवियों से बहुत प्यार करते हो बेटा बात ऐसी है कि हमारे कुल गुरू ने कहा है कि प्रेगन कि तो उनकी बच्चों को कुछ भी हो सकता है इसलिए अपसे लेकर चार महिने पूरे होने तक इन्हें गाउवाले घर में रहना पड़ेगा हाथ इसमें प्रॉब्लम क्या है ममी जी हम भी वहां जाकर रहेंगे पिकनिक बनाएंगे अरे बई बीवी जहां हम भी वहां हो य ममी जी अब हमारे बच्चों का सवाल है तो यह तो खनमा ही पड़ेगा कावेरी अपनी तीनों बेटियों को कुछ दिन के लिए घर से बाहर कहीं दूसरी शहर में रहने के लिए भीज दीती है कुछ दिनों के बाद अरे ममी जी बहुत दिन से पिज्जा नेगा है मंगवा बाकिया है वही सोच सोच कर परिशान हो रही हूँ सोच रही हूँ कल से दूद भी बंद करवा देती हूँ अब दूद वाले को देने के लिए पैसे भी तो नहीं है ना अरे ने ने ममी जी अगर दूद भी बंद करवा दोगी तो मुझे चाय कहां से मिलेगी और चाय की ब प्लान करके घर से बाहर निकलते हैं और बाजार में जाने के बाद सुमीत और अविनाश वहां से चली जाती हैं और विवेक उस कंप्यूटर शॉप पर सारा दिन काम करके पांच जार रुपए कमा कर घर लाट कराता है और अपने खाने के लिए अच्छी चीज़े भी ले कराता है यह देखकर विवेक और सुमीत के दिल में भी कुछ पैसे कम सुमीत और अविनाश विवेक को इस तरह तरक की करते देखकर परिशान हो जाते हैं और वो दोनों भी काम के तलाश में निकल पड़ते हैं धीरे धीरे उन दोनों को भी काम मिल जाता है अब कावेरी के तीनों दामा चोटी मोटी नौकरी करके अच्छा पैसा कमाने लगे एक दिन कावेरी उन्हें अपने पास बला दी हैं अरे वाह विवेक 40,000 कमा लेता है अविनाश 60,000 और सुमी तुम भी 40,000 के आसपास कमा ही लेते हो कुल मिलाकर तुम अच्छे खासे पैसे कमा रहे हो बेटा हाँ ममी जी बहुत मज़ा आता है जब महीने के एंड में मोटी लोट कराने वाली है लेकिन ममी जी अभी तो उन्हें गर सिर्फ दो महीने हुए है आपने तो कहा था वो चार मीने के बाद लोट कराएंगी ऐसा कुछ नहीं है बिटा मैं सिर्फ तुम तीनों को सबक सिखाना चाहती थी कि आदमी घर में बैठ कर बीवी की कमाई खाता हु लोट कर आजाती है और कावेरी जी का परिवार एक खुशाल परिवार की तरह रहने लगता है